हेलो दोस्तों, मैं हूं Pratima. बहुत स्वागत है Pratima Garden में आप सभी का। दोस्तों, ये है इंसुलिन का पौधा और इस पौधे पर मैंने काफ़ी टाइम पहले एक वीडियो बनाया था जिस पर बहुत अच्छा रिस्पांस मुझे मिला और बहुत ढेर सारे कमेंट्स भी आए हैं, जिसमें लोगों ने, जो हमारे व्यूवर्स हैं, उन्होंने जानना चाहा है कि इसको हम कैसे इसका उपयोग करें, कैसे खाएं। तो इसी जानकारी के लिए मैंने ये दूसरा वीडियो बनाया है। दोस्तों, इंसुलिन को कोक्टस इग्निम के नाम से भी जाना जाता है और इंसुलिन की जो पत्ती होती है इसमें नेचुरल तरीके से इंसुलिन का उत्पादन करने की क्षमता होती है हमारे शरीर में। लेकिन बात यह है कि इसको हम खाएं कैसे, कैसे इसका उपयोग करें। तो दोस्तों, इसको लेने के चार तरीके हैं। पहला तरीका है कि आप सुबह खाली पेट बासी मुँह एक दो पत्ती इसकी तोड़ें और उसको साफ़ करके यूं ही उसको खा लें चबा करके। तो इससे जो है आपका फास्टिंग शुगर और खाना खाने के बाद का जो शुगर है दोनों ही कंट्रोल में रहता है, क्योंकि इस पौधे की पत्ती में जो नेचुरल केमिकल्स होते हैं वो हमारे शरीर में चीनी को ग्लाइकोजन में बदल देते हैं और ये जो ग्लाइकोजन होता है ये मेटाबॉलिज्म प्रक्रिया को बढ़ावा देता है, जिससे जो है शुगर, जो ब्लड शुगर है वो कंट्रोल में आ जाता है। दूसरा तरीका है दोस्तों, इसको सुखाकर पीसकर इसका पाउडर बना लें और इसको छाया में सुखाएं और इसके पाउडर को हम प्रतिदिन एक चम्मच इसका सेवन करें, खाली पेट करें तो अच्छा रहेगा। तो इससे भी शुगर कंट्रोल में आ जाता है। और तीसरा है दोस्तों, इसकी चटनी बनाकर खाएं। चटनी कैसे बनाएं? चटनी बनाने के लिए हम अदरक, धनिया, लहसुन, मिर्ची, नमक, जीरा, यदि लहसुन आप नहीं खाना पसंद करते तो उसको स्किप कर दीजिए और इन सबको मिक्सी में पीस लीजिए और एक दो पत्ती इसकी भी ले लीजिए, इंसुलिन की पत्ती भी ले लीजिए, दो पत्तियाँ पीस करके इसको खाने के साथ खाइए तो आपके खाने का स्वाद भी बढ़ाएगा और ये ब्लड शुगर भी आपका कंट्रोल करेगा। दोस्तों, यदि अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब, शेयर और लाइक ज़रूर कर दीजिए। और चौथा तरीका है दोस्तों, इसका जूस, इंसुलिन की पत्ती का जूस हम बनाकर पी सकते हैं। इसकी पत्तियां तोड़िए और इसको मिक्सी में पानी डाल करके पीस के छान लीजिए और उसका आधा ग्लास जो जूस होता है वो ले सकते हैं। और साथ में अगर नीम की पत्ती मिला देते हैं, इसको भी मिला के पीस लेते हैं तो और भी बढ़िया। तो ये जो हमारे बॉडी में जो इंसुलिन बनाने के जो सेल्स होते हैं जो ख़राब हो जाते हैं उसको फिर से जनरेट कर देता है और ये फिर से स्वस्थ कर देता है उसको और ब्लड शुगर लेवल को कंट्रोल करता है। और दोस्तों, जो डायबिटिक लोग हैं वो मीठा कम ही खाएं तो ज़्यादा अच्छा है। और जो गर्भवती स्त्रियां हैं जो डायबिटिक हैं, इसको लेने के पहले अपने चिकित्सक से परामर्श ज़रूर ले लें, उसके बाद ही इसका सेवन करें। तो दोस्तों, ये थे इसके खाने के तरीके, इंसुलिन प्लांट की जो पत्ती है उसको। और मिलती हूँ अगले वीडियो में नई जानकारी के साथ। Bye bye, happy gardening.